Monomer का क्या मतलब होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Monomer जो है उस स्मॉल मॉलिक्यूल को कहा जाता है जो दूसरे मोनोमर्स हैं उनको केमिकली बाउंड कर सकता है और फिर उससे पॉलीमर बन सकता है। पॉलीमर जो है वो सभी तरीके के जो पॉलीथीन होते हैं, प्लास्टिक होती है या फिर नायलॉन या पॉलिस्टर जैसे कपड़े होते हैं या फिर और भी जितने आप जैसे इनको रेगजीन कहते हैं, तो ये सब चीज़ें जो हैं वो पॉलीमर से बनी हुई होती हैं। जो पानी की बोतल है या आपके किचन में जो डिब्बे रखे होते हैं, जो प्लास्टिक के डिब्बे होते हैं जिनमें चीज़ें आप रखते हैं, इन सब चीज़ों को जो बेसिक यूनिट जिससे बने हुए ये होते हैं उसको Monomer कहा जाता है। अलग-अलग तरीके के मोनोमर्स को आपस में मिलाकर केमिकली बाउंड करके अलग-अलग तरीके के पॉलीमर बनाए जाते हैं और इन पॉलीमर्स को फिर अलग-अलग आप नाम दे सकते हैं, यानी कि जैसे प्लास्टिक कह सकते हैं आप, पॉलिस्टर कह सकते हैं, नायलॉन कह सकते हैं, पॉलीमर स्टार्च भी बनता है, पॉलीथीन बैग जो आप इस्तेमाल करते हैं, हालांकि नहीं करना चाहिए हमारे एनवायरनमेंट के लिए, जो आज के दिन सबसे बड़ा खतरा है वो ये पॉलीथीन बैग्स ही हैं, तो इनका इस्तेमाल करने से आप बचें। तो ये भी जो है वो इथाइलिन नाम का एक Monomer होता है, उससे जो है पॉलीथीन बनते हैं। तो ये जितने भी जो बेसिक यूनिट होती है जिसकी, जितने भी पॉलीमर्स हैं उनकी, तो उसको Monomer कहा जाता है। और ये अलग-अलग तरीके के मोनोमर्स को मिला के अलग-अलग तरीके के पॉलीमर्स बनाए जाते हैं। और इसके बारे में अगर आप और डिटेल से पढ़ना चाहें तो आपकी स्क्रीन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं, उसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।